दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ठंड के मौसम में मतलब कि सर्दियों में उबले हुए अंडे खाने के 10 फ़ायदे। जी हाँ, देखिए आप भी सर्दी में हेल्दी रहना चाहते हैं तो आज से ही रोज़ाना एक उबला हुआ अंडा खाना शुरू कर दें। और डॉक्टर्स भी रोज़ाना एक उबला हुआ अंडा खाने की सलाह देते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि अंडा एक ऐसा फूड है जो बच्चे से लेकर युवा और बुज़ुर्गों तक की पसंद में शामिल है और ये हमारी सेहत के लिए हेल्दी भी। इतना ही नहीं, नॉन वेजिटेरियंस लोग ना अंडा खाना बहुत ही पसंद करते हैं। सर्दी के मौसम में अंडा सर्दी में होने वाली बीमारियों से बचाव करता है। इसमें अच्छी सेहत का राज छुपा हुआ है। इतना ही नहीं, पोषक तत्वों से भरपूर अंडे में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है जो अच्छी सेहत के लिए ज़रूरी है। इसमें अच्छी मात्रा में सेहत का राज छुपा है, मतलब पोषक तत्वों से भरपूर अंडे में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है जो अच्छी सेहत के लिए ज़रूरी है। इसमें vitamin B twelve, biotin, thiamine और सेलेनियम होता है। ये सभी विटामिन्स ना बालों, त्वचा और आपके नाखूनों के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। वैसे तो अंडा ना सभी आयु वर्ग के लोगों को खाना चाहिए, लेकिन बढ़ती उम्र में स्वस्थ रहने के लिए रोज़ाना एक अंडे का सेवन ज़रूर करना चाहिए। जी हाँ, 40 साल के बाद रोज़ एक अंडा खाने से बुढ़ापे में होने वाली प्रॉब्लम से आपको दूर करने में ये हेल्प करता है। तो आइए जानते हैं सर्दियों में उबला हुआ अंडा खाने से होने वाले सेहत को फ़ायदे। तो देखिए दोस्तों, रोज़ाना सुबह एक उबला हुआ अंडा खाने से ना इम्यूनिटी को मजबूत बना सकते हैं। ऐसे में अंडे में एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन्स, प्रोटीन्स और कई पोषक तत्व होते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत बनाते हैं। ठीक है, इतना ही नहीं, अंडे में कोलिन पाया जाता है जिससे मेमोरी तेज़ होती है और दिमाग एक्टिव रहता है। इसके अलावा अंडे में मौजूद विटामिन बी ट्वेल्व ना टेंशन को दूर करने में हेल्प करता है। साथ ही अंडे के पीले वाले हिस्से में मौजूद आयरन जो है ना, सप्लीमेंट्स में मौजूद आयरन की तुलना में शरीर द्वारा बहुत आसानी से अवशोषित कर लिया जाता है। इसीलिए एनीमिया के मरीजों को अंडे खाने की सलाह दी जाती है। अगर आपको एनीमिया या फिर खून की कमी है तो आप उबले हुए अंडे का पीला वाला भाग ज़रूर खाएं, इससे आपके शरीर में नया खून बनता है। साथ ही कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में अंडे भी आपको बहुत ही काम आ सकते हैं। जी हाँ, हम आपको बता दें कि अंडे में फॉस्फोराइट्स और साथ ही साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं। ऐसे में इसके सेवन से कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखा जा सकता है, जिससे आपका हार्ट हेल्दी रहता है। और ना दोस्तों, अंडे में मौजूद प्रोटीन शरीर को धीरे धीरे से पचकर एनर्जी देता है, जिससे आप पूरे दिन अपने आप को एनर्जेटिक फील करते हैं। एनर्जी चाहिए तो बस आप उबला हुआ अंडा खा सकते हैं। और उबले हुए अंडे खाने से ना जोड़ों में दर्द जो है नहीं होता है। जी हाँ, सर्दियों में प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती हैं, ऐसे में अंडे में विटामिन डी और प्रोटीन पोषक तत्व मौजूद रहते हैं, जो शरीर को स्वस्थ रखने के साथ ही हड्डियों को मजबूत बनाते हैं और नी पेन या फिर आर्थराइटिस की प्रॉब्लम को दूर करते हैं। अंडे में कैलोरीज की मात्रा बहुत ही कम होती है, जिस वजह से आप वेट लॉस डाइट में इसका आसानी से सेवन कर सकते हैं। लेकिन वेट लॉस के लिए आपको सिर्फ अंडे वाला वाइट पार्ट ही खाना है, ठीक है। और ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए अंडा बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है, इसीलिए अगर आपका ब्लड शुगर लेवल जो है ना ज़्यादा है तो आप अंडा खा सकते हैं। अंडे में भरपूर मात्रा में कैरोटीनॉइड्स पाए जाते हैं, जो आंखों की सेहत के लिए ज़रूरी है। यह आंखों की मांसपेशियों को मजबूती देता है। साथ ही अंडे में एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं, जो रेटिना को मजबूती देता है और इससे मोतियाबिंद का ख़तरा भी नहीं रहता है। इतना ही नहीं, अंडे की जर्दी में मौजूद विटामिन डी ना सर्दी और फ्लू से बचाव करने में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। रोज़ाना उबला हुआ अंडा खाने से सर्दी, खांसी, गले में दर्द, कफ या फिर बलगम की जो प्रॉब्लम होती है ना सर्दी के मौसम में, वो प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं, क्योंकि आपकी बॉडी के लिए बहुत ही गर्म तासीर का होता है। सर्दी लगने से बचाता है और आपको मौसमी बीमारियां नहीं होने देता है। इसीलिए आप भी इन सर्दियों के मौसम में एक उबला हुआ अंडा खाएं और अपनी सेहत बनाएं।